हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका कैरियर will study में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ क्लास सेवन की सब्जेक्ट है साइंस और उसका चैप्टर है फाइव। चैप्टर का नाम है ऊष्मा एवं ताप। आज मैं आपको अपनी इस वीडियो में इस चैप्टर का फुल सॉल्यूशन कराऊंगी। तो देखो, सबसे पहले हमारे पास इस चैप्टर में अभ्यास प्रश्न है। अभ्यास प्रश्न में प्रश्न नंबर वन है, निम्नलिखित प्रश्नों के सही विकल्प चुनकर लिखिए। तो देखो, प्रश्न नंबर का है, द्रव के गैस में बदलने की क्रिया को कहते हैं, क्या कहते हैं? वाष्पीकरण। उसके बाद प्रश्न नंबर खा है, द्रवों में ऊष्मा संचरण होता है, तो इसका उत्तर होगा संवहन द्वारा। उसके बाद है हमारे पास अगला प्रश्न, जल का क्वथनांक होता है, आंसर होगा 100 डिग्री सेल्सियस। उसके बाद अगला प्रश्न है, ऊष्मीय ऊर्जा का मात्रक है, आंसर होगा जूले। उसके बाद अगला प्रश्न है, ऊष्मा का कुचालक है, आंसर होगा कांच। इसके बाद हमारे पास प्रश्न नंबर दो है, निम्नलिखित कथनों में सही कथन पर सही और गलत कथन पर गलत का चिन्ह लगाएं। तो देखो, का है, किसी वस्तु को गर्म करने पर उसका ताप घटता है, ये बात क्या है? गलत। उसके बाद खा है, ठोस वस्तुओं में ऊष्मा का संचरण चालन द्वारा होता है, ये क्या है? सही। उसके बाद है अगला गा, वस्तु द्वारा ली गई ऊष्मा वस्तु के द्रव्यमान पर निर्भर करती है, ये क्या है? सही। उसके बाद अगला है, अवस्था परिवर्तन के समय वस्तु का ताप स्थिर रहता है, ये क्या है? सही। अगला है, पारा ऊष्मा का कुचालक है, ये बात क्या है? गलत। उसके बाद देखो प्रश्न नंबर तीन है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो देखो, का है, ताप का एसआई मात्रक केल्विन है। खा है, गलते हुए बर्फ का ताप डिग्री सेल्सियस होता है। अगला है, किसी ठोस के द्रव में बदलने की क्रिया गलनांक कहलाती है। उसके बाद घा है, विकिरण द्वारा ऊष्मा स्थानांतरण में माध्यम की आवश्यकता होती है। अगला है लास्ट, बर्तन का हत्था बनाने में कुचालक धातु का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। उसके बाद हमारे पास प्रश्न नंबर चार है, कॉलम का और कॉलम खा का मिलान कीजिए। तो देखो, कॉलम का में है किसी वस्तु का ताप, इसे मिलाएंगे तापमापी द्वारा मापते हैं। अगला है खा, ठोस में ऊष्मा स्थानांतरण चालन द्वारा होता है। अगला है स्टील ऊष्मा का, इसे मिलाएंगे सुचालक है। आगे है ठोस को गर्म करने पर उसके आयतन में प्रसार होता है। अगला है विशिष्ट ऊष्मा पदार्थ का गुण होता है, ठीक है। उसके बाद है प्रश्न नंबर पाँच, समान द्रव्यमान के दो अलग अलग पदार्थों ए तथा बी को समान ताप तक गर्म करने में किसको अधिक ऊष्मा की आवश्यकता होगी, जबकि ए की विशिष्ट ऊष्मा बी से अधिक है? तो देखो, उत्तर होगा, समान द्रव्यमान के दो अलग अलग पदार्थ ए तथा बी को समान ताप पर गर्म करने में बी को अधिक ऊष्मा की आवश्यकता होगी, क्योंकि बी की विशिष्ट ऊष्मा ए से कम है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर छः, गैसों के प्रसार को एक क्रियाकलाप द्वारा स्पष्ट कीजिए। तो देखो, उत्तर होगा, गैसों के प्रकार को स्पष्ट करने के लिए निम्नांकित क्रियाकलापों को देखें। कांच की एक खाली तथा स्वच्छ छोटी बोतल के मुंह पर एक बिना फूला हुआ गुब्बारा बांध देंगे। उसके बाद अब बोतल को चौड़े मुंह के बर्तन में रखेंगे और इस बर्तन में गर्म पानी डालेंगे। ऐसा करने पर गुब्बारा फूल जाएगा, क्योंकि गर्म जल के कारण बोतल के अंदर की हवा गर्म होकर फैलती है और बोतल के मुंह पर लगे गुब्बारे में प्रवेश करती है और गुब्बारा फूल जाता है। बोतल को गर्म जल से निकालकर ठंडा करने पर गुब्बारा पुनः चिपक जाता है। इससे यह निष्कर्ष निकलता है कि गैसों में प्रसार होता है, गर्म करने पर गैसें फैलती हैं और ठंडा करने पर सिकुड़ती हैं। प्रश्न नंबर सात है, रेल की पटरी जोड़ते समय उनके बीच थोड़ी जगह क्यों छोड़ते हैं? तो उत्तर होगा, रेल की पटरियों को जोड़ते समय उनके बीच कुछ जगह छोड़ी जाती है ताकि गर्म होने, गर्म होकर फैलने पर पटरी टेढ़ी न हो जाए। अगला प्रश्न है आठवां, सुचालक तथा कुचालक पदार्थों में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो देखो, उत्तर होगा, जिन पदार्थों से ऊष्मा का संचरण सुगमतापूर्वक होता है उन्हें ऊष्मा का सुचालक कहते हैं, जैसे लोहा, एल्यूमिनियम, तांबा आदि। जिन पदार्थों में ऊष्मा का संचरण सुगमता से नहीं होता उन्हें ऊष्मा का कुचालक कहते हैं, जैसे लकड़ी, कागज, ऊन, पोर्सिलीन, वायु आदि। प्रश्न नंबर नौ है, एक सौ छियासी डिग्री फ़ारेनहाइट को डिग्री सेंटीग्रेड में बदलिए। तो देखो, उत्तर होगा सी अपॉन में हंड्रेड बराबर एफ माइनस बत्तीस अपॉन में एक सौ अस्सी। इसको कैलकुलेशन करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो देखो एक सौ अस्सी सी हो जाएगा। उसके बाद एक सौ छियासी माइनस बत्तीस इंटू हंड्रेड, इसे सॉल्व करने के बाद हमारा आंसर आएगा पिचासी पॉइंट पिचासी दशमलव पाँच पाँच छः डिग्री सेंटीग्रेड। ठीक है, उसके बाद प्रश्न नंबर दस है, गलनांक की परिभाषा लिखिए। तो देखो, उत्तर होगा, वह निश्चित ताप जिस पर कोई ठोस गर्म करने पर द्रव में बदलता है उसे पदार्थ का गलनांक कहते हैं। बर्फ का गलनांक जीरो डिग्री सेल्सियस है। उसके बाद प्रश्न नंबर ग्यारह है, क्वथनांक की परिभाषा लिखिए। तो देखो, उत्तर होगा, वह निश्चित ताप जिस पर कोई द्रव उबलता है और गैसीय अवस्था में बदलता है वह द्रव का क्वथनांक कहलाता है। पानी का क्वथनांक सौ डिग्री सेल्सियस है।
उसके बाद बारहवां प्रश्न है, पाँच कैलोरी कितने जूल के बराबर होता है? तो देखो उत्तर होगा एक कैलोरी कितने के बराबर होता है? चार दशमलव एक आठ जूल के बराबर। तो पाँच कैलोरी चार दशमलव एक आठ गुणा पाँच करेंगे, हो जाएगा बीस दशमलव नब्बे बराबर बीस दशमलव नौ जूल। प्रश्न नंबर तेरह है, समान पदार्थ के दो टुकड़ों का द्रव्यमान क्रम से दो किलोग्राम तथा चार किलोग्राम है, समान ऊष्मा देने पर किसका ताप अधिक बढ़ेगा? तो उत्तर होगा, चूँकि किसी वस्तु के ताप में वृद्धि के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा उस वस्तु के द्रव्यमान पर निर्भर करती है। यदि समान पदार्थ के दो टुकड़ों का द्रव्यमान क्रम से दो किलोग्राम तथा चार किलोग्राम है तो समान ऊष्मा देने पर दो किलोग्राम द्रव्यमान वाले टुकड़े का ताप अधिक बढ़ेगा। उसके बाद प्रश्न नंबर चौदह है, जीरो दशमलव दो किलोग्राम द्रव के ताप को बीस डिग्री सेंटीग्रेड से सत्तर डिग्री सेंटीग्रेड तक बढ़ाने के लिए सात सौ कैलोरी ऊष्मा की आवश्यकता होती है। द्रव की विशिष्ट ऊष्मा ज्ञात कीजिए। तो देखो, का है कैलोरी में ज्ञात करनी है और खा है जूल में। किस तरह से ज्ञात करेंगे? देखो उत्तर डालेंगे और लिखेंगे ऊष्मा की मात्रा बराबर क्यू बराबर सात सौ कैलोरी, सात सौ गुणा चार दशमलव एक आठ, इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो उनतीस छब्बीस जूल आ जाएगा। ठीक है, पदार्थ का द्रव्यमान होता है एम, एम बराबर जीरो दशमलव दो किलोग्राम। पदार्थ की ताप वृद्धि है डेल्टा टी, वो क्या है सात सौ डिग्री सेल्सियस माइनस बीस डिग्री सेल्सियस, कितना हुआ पचास डिग्री सेल्सियस। विशिष्ट ऊष्मा एस है तो एस बराबर हमारा फॉर्मूला है क्यू अपॉन में एम डेल टी इक्वल उनतीस छब्बीस अपॉन में जीरो दशमलव दो गुणा पचास डिग्री सेंटीग्रेड। इसका मल्टीप्लाई करेंगे और आंसर आ जाएगा दो सौ बानवे दशमलव छः जूल प्रति किलोग्राम डिग्री सेंटीग्रेड। ठीक है, उसके बाद उन दो सौ बानवे दशमलव छः जूल प्रति किलोग्राम डिग्री सेंटीग्रेड को कैलोरी में बदलने पर, ठीक है, कैलोरी में बदलेंगे इस तरह से तो आंसर आएगा सत्तर कैलोरी प्रति किलोग्राम डिग्री सेंटीग्रेड। ठीक, उसके बाद प्रश्न नंबर पंद्रह है, जीरो दशमलव दो किलोग्राम को एक सौ पैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड से पच्चीस डिग्री सी तक ठंडा करने में द्रव से निकली ऊष्मीय ऊर्जा ज्ञात कीजिए, जबकि द्रव की विशिष्ट ऊष्मा सात सौ पचास जूल प्रति किलोग्राम डिग्री सी है। ठीक, तो उत्तर होगा ऊष्मीय ऊर्जा बराबर पदार्थ का द्रव्यमान गुणा पदार्थ की विशिष्ट ऊष्मा गुणा पदार्थ की ताप वृद्धि। ठीक है, तो ऊष्मीय ऊर्जा क्या है क्यू, पदार्थ का द्रव्यमान क्या है जीरो दशमलव दो किलोग्राम, पदार्थ का विशिष्ट ऊष्मा क्या है सात सौ पचास जूल प्रति किलोग्राम डिग्री सी बराबर क्या है एक सौ दस डिग्री सी। तो देखो फॉर्मूला होता है क्यू बराबर Q बराबर M into S into del T equal zero दशमलव दो किलोग्राम गुणा सात सौ पचास जूल गुणा एक सौ दस डिग्री सी। इसका मल्टीप्लाई करेंगे, आंसर आ जाएगा सोलह हज़ार पाँच सौ जूल। इसी के साथ आपका ये चैप्टर समाप्त हो चुका है। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू चैप्टर के साथ। धन्यवाद।